हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Home Education में। तो डियर स्टूडेंट, बहुत सारे बच्चे हैं, उन्हें नहीं मालूम है 15 अगस्त और 26 जनवरी में क्या अंतर है। तो आज हम इस वीडियो में बताएंगे। अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। तो सबसे पहले हम देखते हैं 15 अगस्त और 26 जनवरी में अंतर, ठीक है। 15 अगस्त, एक साइड हमने 15 अगस्त लिखा है और एक साइड 26 जनवरी, ठीक है। तो पहला देखते हैं, 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस कहा जाता है, 26 जनवरी को गणतंत्रता दिवस कहा जाता है। 15 अगस्त को छब्बीस, पंद्रह अगस्त को स्वतंत्रता दिवस कहा जाता है और 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद से दूसरा देखते हैं, 15 अगस्त को Independence Day कहा जाता है, 26 जनवरी को Republic Day कहा जाता है, ठीक है। 15 अगस्त को Independence Day कहा जाता है और 26 जनवरी को Republic Day कहा जाता है। यदि आपसे कोई पूछ दे 15 अगस्त को इंग्लिश में क्या कहते हैं तो Independence Day, 26 जनवरी को क्या कहते हैं तो Republic Day, ठीक है। अब आगे देखते हैं, तीसरा जो है 15 अगस्त 15 तारीख को मनाया जाता है, 26 जनवरी 26 तारीख को मनाया जाता है। यानी 15 अगस्त जो 15 तारीख को ही मनाया जाता है, ठीक है। 26 जनवरी 26 तारीख को मनाया जाता है। चौथा है, 15 अगस्त के दिन तिरंगा भीगता है, 26 जनवरी के दिन तिरंगा ठिठुरता है। उसके बाद से देखते हैं पांचवा, 15 अगस्त के दिन प्रधानमंत्री झंडा को फहराते हैं, 26 जनवरी के दिन राष्ट्रपति झंडा को फहराते हैं। 15 अगस्त को प्रधानमंत्री झंडा को फहराते हैं, 26 जनवरी को राष्ट्रपति झंडा को फहराते हैं। छठवां नंबर में है, छठवां अंतर है, 15 अगस्त के दिन लाल किला पर झंडा फहराया जाता है, 26 जनवरी के दिन राजपथ पर झंडा को फहराया जाता है। यानी 15 अगस्त को लाल किला पर झंडा फहराया जाता है। दिल्ली में, दिल्ली के लाल किला पर झंडा फहराया जाता है। छब्बीस जनवरी को दिल्ली में राजपथ पर झंडा को फहराया जाता है। सतवा है, इस दिन भारत आज़ाद हुआ था। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जो है भारत आज़ाद हुआ था। सतवा है, इस दिन भारत का संविधान लागू हुआ था। 26 जनवरी 1950 ईस्वी में भारत जो है लागू हुआ था, भारत का संविधान लागू हुआ था। आगे देखते हैं, आठ नंबर में है, पंद्रह अगस्त के दिन कोई पुरस्कार वितरित नहीं किया जाता है। 26 जनवरी के दिन पुरस्कार वितरित किया जाता है, यानी कि 15 अगस्त के दिन कोई उपहार गिफ्ट नहीं दिया जाता है, जबकि 26 जनवरी के दिन उपहार और गिफ्ट दिया जाता है। आई होप ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। फिर मिलते हैं अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।